Hello friends, annapurna rasoi में आपका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जो भी नया वीडियो डालूँ आप तक उसका नोटिफिकेशन पहुँचा सकूँ। तो आइए आज हम बनाते हैं आंवले का मुरब्बा। ये देखिए बिल्कुल ऐसा मुरब्बा बनाएंगे हम। ये बहुत ही इजी और बहुत ही कम चीज़ों से घर पे हम तैयार कर लेते हैं और बहुत ही हेल्दी होता है ये हमारी सेहत के लिए। तो आइए इसके लिए हमने लिए है आधा किलो आंवले। मैंने ये आधा किलो आंवले लिए हैं, मतलब 500 ग्राम। इसे मैंने धो लिया था अच्छे से, अच्छे से धोकर कपड़े से हमने अच्छे से साफ़ कर लिया इसे। इस पर पानी नहीं रहना चाहिए। तो हमने सारे आंवले को साफ़ कर लिया था। और हमारे आंवले पे ये चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें, दाग धब्बे नहीं होने चाहिए, ख़राब हुआ हुआ आंवला नहीं यूज़ करना हमें इसमें। तो ये हमने एक कद्दूकस लिया है, इसमें जो मीडियम साइज़ का आता है उसी साइज़ का हम कद्दूकस करेंगे, ताकि हमारा मुरब्बा जो है लच्छेदार बहुत ही अच्छा बनकर तैयार हो। हम ज़्यादा बारीक करेंगे तो वो इतना लच्छेदार अच्छा नहीं दिखेगा, और ज़्यादा मोटा करोगे तो वो अंदर से कड़क जैसे रहता है, सख्त रहते हैं। तो हमें इसी साइज़ का कद्दूकस करना है आंवले को। ये देखिए मैं आपको एक आंवला करके दिखाती हूँ हमें कैसे कद्दूकस करना है। ये देखिए इतने अच्छे एकदम लच्छेदार हमारे जो आंवले हैं निकल रहे हैं इसके पत्तियाँ जैसे। इसी तरह से हमें कद्दूकस कर लेना है। मैं इसी तरह से सारे आंवलों को कद्दूकस कर लूँगी। हमें एक एक करके सारे आंवले को कर लेना है और इसकी गुठली को हमें निकाल देना है। ये देखिए इस तरह से हम सारे आंवलों को कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही इजी है इसे कद्दूकस करना, बहुत ही आराम से हो जाता है। ये हमें बिल्कुल भी मुश्किल नहीं लगता है कद्दूकस करना इसमें। ये देखिए कितना अच्छा हमारा कद्दूकस हो गया आंवला। इसी तरह से हम ये गुठली को हम साइड में रख देंगे। इसी तरह से हम बाकी के आंवले भी जो है कद्दूकस कर लेते हैं। ये देखिए मैंने जो 500 ग्राम आंवले लिए थे वो सारे कद्दूकस कर लिए हैं। इसे हम साइड में रख देते हैं। अभी इसी में हम डालेंगे आधा किलो चीनी। मैंने आधा किलो आंवले लिए थे तो आधा किलो चीनी डाल रही हूँ। इसमें हमारे 50 ग्राम जितनी गुठलियाँ निकल गई है इसके बीज जो होते हैं, लेकिन उसको हमें गिनती में नहीं लेना है, हमें इसके अंदर आधा किलो चीनी डालनी है। चीनी हम आधा किलो डालेंगे तो हमारा जो मुरब्बा है थोड़ा चाशनी वाला बनकर तैयार होगा, तो वो थोड़ा गीला गीला सा होता है तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। हमने सबसे पहले डाल दी है चीनी। अब हम डालेंगे आंवला जो हमने कद्दूकस करके रखा है। गैस हमने अभी चालू नहीं किया है। हम आंवले को और चीनी को दोनों को अच्छे से मिक्स करेंगे पहले।
ये देखिए, इस तरह से चलाते हुए हमने सारी चीनी और आंवले को मिक्स करना है। देखिए, हमने गैस अभी चालू नहीं किया है, गैस को हम बाद में चालू करेंगे। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे पहले चीनी के साथ आंवले को। उसके बाद हमें इसे 10 मिनट के लिए ढक्कन लगा के छोड़ देना है, ताकि हमारी चीनी जो है अंदर थोड़ी सी घुल जाए और आंवले के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए थोड़ी। तो पानी छोड़ देगी हमारी जो चीनी है, क्योंकि हमारे आंवले में पानी होता है तो चीनी थोड़ी पिघलने लगेगी इसमें। तो इसी तरह से हमें अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक्कन लगा के रख देना है। मैं कम से कम आधा घंटा रख रही हूँ इसे। ये देखिए, हमारा आधा घंटा हो चुका है और चीनी काफ़ी अच्छे से हमारी पिघल चुकी है अंदर। ये देखिए, इसमें पानी जैसा दिखाई दे रहा है हमें फ्राई पैन में। तो अभी हमारी जो चीनी है काफ़ी पिघल चुकी है इसके अंदर। तो अभी हम गैस का फ्लेम चालू कर देंगे गैस को और इसे चलाते हुए पकाएंगे हम। ये देखिए, गैस को हम चालू कर लेते हैं और मीडियम फ्लेम पे रखना है हमें गैस को। गैस को हमें फुल नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम पे हमें इसे पकाना होता है। और इसी तरह चलाते हुए पकाएंगे हम, हमें हाथ बिल्कुल नहीं रोकना है। और बहुत ही इजी तरीके से, बहुत ही कम ingredient से मैं आपको बताती हूँ कि हमें मुरब्बा कैसे तैयार कर सकते हैं हम घर पे। ये देखिए, इसमें हम कई चीज़ें डाल सकते हैं, जैसे काली मिर्च का पाउडर या फिर काला नमक या जो सफ़ेद नमक आता है हम लोग खाते हैं वो भी डाल सकते हो। आप इलायची का पाउडर भी डाल सकते हो। इनमें से कोई भी चीज़ डाल सकते हो आप, या फिर सब कुछ डाल सकते हो जो मैंने बताई है ये चीज़ें। और अगर ऐसे आप मेरी तरह सादा बनाना चाहते हो तो आप इसमें कुछ भी मत डालिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। क्योंकि कई बार काली मिर्च वगैरह हम डालते हैं, इलायची पाउडर तो बच्चे नहीं खाते हैं, तो मैं ये सब चीज़ें नहीं डाल रही हूँ। और मेरा यही काम होता है कि मैं आपको बताऊँ इजी से इजी से रेसिपी आप कैसे बना सकते हो, इसलिए मैं आपको एकदम इजी तरीके से और बहुत ही कम ingredient से बनाना बता रही हूँ। येलो फूड कलर है, इसकी मैंने दो बूंदें डाल दी है। ये जेल कलर है, तो इससे हमारा क्या होगा, मुरब्बे का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। जैसे हम मार्केट से लेके आते हैं उसका येलो कलर दिखता है, तो वो लोग भी कलर यूज़ करते हैं। आपके पास अगर कलर नहीं है तो आप एक एक चुटकी हल्दी भी डाल सकते हो इसमें, उससे भी कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अगर आप हल्दी भी नहीं डालो, कुछ भी नहीं डालना है, तो भी आपका इसका जो है कलर की कोई इतना नहीं होता है टेंशन हमें, टेस्ट इसका वही रहेगा जो इसका आने वाला है। हम जो बना रहे हैं अभी मुरब्बा, बिल्कुल वैसे ही टेस्ट आएगा आपका। कलर तो हम डालते हैं ताकि हमारा मुरब्बा अच्छा दिखे देखने में। और अगर आप घर पे खाने के लिए बनाइए, बना रहे हैं तो आप इसमें कलर नहीं डालें तो भी कोई बात नहीं। ये देखिए, काफ़ी हमारी चीनी घुल चुकी है और चाशनी जैसी हो रही है, गाढ़ी हो रही है हमारी चीनी। तो इसी तरह हम हिलाते हुए इसे पकाएंगे। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है।
गैस का फ्लेम आप ज़्यादा मत कीजिए और इसी तरह चलाते जाएं और इसे चलाते हुए हमें पकाना है। ये देखिए काफ़ी थिक होने लगा है हमारे जो चीनी है तो चाशनी बन रही है उसकी, तो पानी इसका जल रहा है। तो इसी तरह से हमें इसे चलाते हुए पकाना होता है। इसका पानी जो है हम पूरा जला देंगे तो ये हमारा जो मुरब्बा होता है हम लॉन्ग टाइम तक रख सकते हैं। आप साल भर भी इसको स्टोर करके रख सकते हो। आप कांच के बर्तन में भर के रख दीजिए, कोई भी डब्बे में, एयर टाइट कंटेनर में, तो आपका इसको साल भर के लिए भी ये ख़राब नहीं होगा। अभी इसमें थोड़ी सी केसर की पत्ती डाल देंगे हम। केसर से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और देखने में भी हमारा मुरब्बा बहुत ही अच्छा दिखता है, इसलिए मैंने थोड़ा सा केसर डाल दिया इसमें। ये देखिए अभी हमें थोड़ी देर और पकाना है इसे। ये चाशनी जो हमारी पानी जैसी दिख रही है इसमें, ये ऐसी नहीं दिखनी चाहिए, एकदम गाढ़ी हो जानी चाहिए हमारी चाशनी और इसका पानी पूरा जल जाना चाहिए। उसी तरह से हमें चाशनी चाहिए। और आप कलर देख सकते हो हमारा जो आंवले के मुरब्बे का है बहुत ही अच्छा दिख रहा है और इतनी अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनता है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो मैं तो आपको एक ही बात बोलूँगी, आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। आप एक बार बनाओगे तो आप कभी भी मार्केट से मुरब्बा नहीं लेके आओगे आंवले का। इतना टेस्टी और इतना कम समय में और इतनी कम चीज़ों से हम घर पे तैयार कर सकते हैं। ये देखिए इसका पानी पूरा जल चुका है। ये देखिए बिल्कुल भी पानी नहीं रहा है, अभी चाशनी जो है हमारी वही है। तो इसी तरह से हम चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए और पकाएंगे, हमें अब ज़्यादा नहीं पकाना है। ये देखिए गैस हमने बंद कर दिया है। अभी हमारे मुरब्बे को थोड़ा सा ठंडा होने देंगे हम। ये बहुत ही अच्छा बना है हमारा मुरब्बा। ये देखिए देखकर ही आपको पता चला, इसका टेक्सचर देखिए कितना अच्छा हमारा मुरब्बा लग रहा है। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है ऐसे। ये देखिए इसे हम ठंडा कर लेते हैं थोड़ा। गैस को हमने बंद कर दिया है। ये देखिए इसी तरह से हमें इसे थोड़ा ठंडा कर लेना है। बहुत ज़्यादा अच्छा बना है हमारा मुरब्बा। अब हम इसे सर्व करते हैं एक बाउल में। ये देखिए मैं इस बाउल में निकाल दे रही हूँ। देखिए हमारा कलर कितना अच्छा आया हमारे मुरब्बा का, बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपने देखा है बहुत ही कम समय में और बहुत ही कम ingredient से हमने ये मुरब्बा बनाकर तैयार कर लिया है। ये बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी बहुत ही पसंद आता है और अगर बच्चे रोटी के साथ खाए तो भी ये जैम की तरह लगता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप एक बार बना के देखिए, यकीन मानिए आपके घर में सबको बहुत ही पसंद आएगा।
ये देखिए, ये हमने सारा मुरब्बा निकाल दिया है। इस पर थोड़े से डाल देंगे केसर गार्निश के लिए। ये देखिए, अब देखिए आपको मेरा मुरब्बा कितना अच्छा लग रहा है। यह मुरब्बा हमारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर दिख रहा है देखने में। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए, लच्छेदार दिख रहा है हमारा एकदम मुरब्बा, बहुत ही अच्छा लच्छेदार बना है। ये देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, एकदम बहुत ही, मतलब आपको क्या बताऊँ, इतना अच्छा हमारा मुरब्बा बना है। तो मैं आपसे बोलती हूँ, आप ज़रूर ट्राई करके ट्राई करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपका मुरब्बा कैसा बना। अगर आपका मुरब्बा अच्छा बनता है तो मुझे बहुत ही खुशी होगी कि आपको मेरे बताई हुई रेसिपी इतनी अच्छी लगी है। तो प्लीज़ आप ज़रूर ट्राई कीजिए और इन्जॉय कीजिए। अभी सर्दी का मौसम है तो अभी आंवले का भी सीज़न है, तो आप ज़रूर लाइए और इसी तरह से मुरब्बा घर पे बना के खाइए। Jai Mata di.